नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे किसानों के आंदोलन का असर संसद में भी दिखाई दिया। कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों ने राज्यसभा में किसानों के मुद्दे पर चर्चा की मांग की थी, लेकिन राज्यसभा चेयरमैन ने चर्चा से इनकार कर दिया। इसके बाद विपक्ष ने वॉकआउट किया। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत की अपील के बाद पश्चिमी यूपी से लेकर हरियाणा तक में किसानों की महापंचायत हुई है, जिसमें किसान आंदोलन को समर्थन देने की बात कही गई। भारत में पहली बार है जब कोरोना से मरने वालों की संख्या 100 से कम दर्ज की गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में कोरोना के 8,635 नए मामले सामने आए हैं। फिलहाल लगातार ग्राफ में कमी आई। और वहीं TMC के विधायक दीपक हलदार ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। बागी दीपक ने अपना इस्तीफा स्पीड पोस्ट से राज्य के TMC अध्यक्ष सुब्रता बख्शी को भेजा। पटना में मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने नौ ट्रक को जब्त किया है, जिसमें से पुलिस ने पांच हजार शराब की पेटियों को बरामद किया, जिसकी कीमत पांच करोड़ रुपए आंकी गई। बिहार के सुपौल जिले में बाइक सवार बेखौफ बदमाश ने दिन दहाड़े गार्ड के सिर में गोली मारकर 45 लाख रुपए लूटकर फरार हो गए। घायल गार्ड को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती किया, जिसके बाद डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। पुलिस बदमाशों की तलाश में जुटी। लखनऊ पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है, जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नाम से फर्जी दस्तावेज बनाकर लोगों से ठगी करते थे। आरोपियों ने लखनऊ में एक शख्स से पैंसठ लाख रुपए की ठगी की थी। और वहीं राजस्थान में पुलिस ने अन्य प्रदेश से फर्जी दुल्हन लाकर शादी रचाने और दूल्हे के परिजनों से मोटी रकम वसूल कर फरार होने वाले आरोपियों को गिरफ्तार किया। वहीं आरोपियों से गिरोह से जुड़े अन्य लोगों के बारे में पूछताछ जारी। और वहीं झारखंड में एक शख्स ने अपनी पत्नी के सिर पर वार करके उसको मौत के घाट उतार दिया। आरोपी पति को शक था कि उसकी पत्नी के किसी अन्य के साथ अवैध संबंध थे। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। आरोपी को पकड़ने के लिए दबिश दी जा रही है। और वहीं गोंडा में मेडिकल छात्र गौरव अपहरण कांड में आखिरी आरोपी को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पच्चीस हजार की इनामी डॉक्टर प्रीति मेहरा को हरियाणा के झज्जर से पुलिस ने गिरफ्तार किया। अमृतसर में एक फाइनेंसर ने अपने पहले पांच साल के बेटे की हत्या कर दी और फिर अपनी पत्नी को गोली मार दी। इसके बाद उसने आत्महत्या कर ली। जानकारी के अनुसार कारोबार में भारी नुकसान की वजह से फाइनेंसर परेशान था। घटना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची है, जांच पड़ताल की जा रही है। कानपुर में साइबर ठगों ने बीमा पॉलिसी की रकम दिलाने के नाम पर एक शख्स के खाते से सात लाख रुपए पार कर दिए। पीड़ित की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया। पंजाब में पुलिस ने एक रेस्टोरेंट से जुए और देह व्यापार के आरोप में पैंसठ लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। फिलहाल पुलिस आरोपी की पूछताछ में जुटी। बहराइच में पुलिस ने चेकिंग के दौरान शातिर बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। उसके पास से तैंतीस लाख रुपए कीमत की एक किलो चरस और चोरी की तीन बाइकें बरामद हुई हैं। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर उसे जेल भेजा।
आगरा में रेलवे लाइन पर प्रेमी युगल के शव मिलने से हड़कंप मच गया। जीआरपी का कहना है कि दोनों के बीच प्रेम संबंध थे, युवती की शादी होने वाली थी। फिलहाल पुलिस परिजनों से पूछताछ में जुटी। बुलंदशहर में ड्यूटी पर तैनात पीएसी के जवानों को एक डंपर ने रौंद दिया। इस हादसे में दो जवानों की मौके पर ही मौत हो गई है और कई गंभीर रूप से घायल हुए हैं। फिलहाल पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, घायलों को एक निजी अस्पताल में भर्ती किया। चंदौली में दो दिन पूर्व लापता हुआ दवा व्यवसायी अरुण शर्मा की हत्या किए जाने की आशंका जताई जा रही है, जिसके चलते पुलिस टीम गोताखोरों की मदद से गंगा में सर्च ऑपरेशन चला रही है। इटावा में करोड़ों रुपए की जमीन को हड़पने के चलते ससुर की हत्या करने के मामले में बहू को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। बताया जा रहा है कि करोड़ों रुपए की जमीन हथियाने के इरादे से बहू ने चार लोगों के साथ मिलकर वारदात को दिया था अंजाम। कोटा में एक पति ने अपनी पत्नी का दोस्तों के साथ कार में अपहरण कर उसे होटल में ले गया। बाद में दो दोस्तों के साथ मिलकर उसके साथ गैंगरेप किया गया है। पत्नी की शिकायत पर आरोपी पति और उसके दो दोस्तों के खिलाफ अपहरण और गैंगरेप का मामला दर्ज कर लिया गया है। आरोपी की तलाश जारी। भोजपुर जिले में चेकपोस्ट पर हथियारबंद बदमाशों ने दो लोगों को गोली मार दी। गोलीबारी की इस घटना में दोनों जख्मी हो गए हैं। पुलिस ने घायलों को अस्पताल में भर्ती किया, जिसके बाद बदमाशों की तलाश की जा रही है। जान कुमार सानू घर में एंट्री ले सकते हैं। वो शो में निकी तंबोली के कनेक्शन बनकर एंट्री लेंगे। वहीं ऐसी भी खबरें हैं कि रुबीना की बहन ज्योतिका, राहुल महाजन और जैस्मिन भसीन शो में री एंट्री ले सकते हैं। सभी लोग 30 जनवरी से क्वारंटीन हैं। रिया चक्रवर्ती की तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं, जिसमें वो जिम में नजर आ रही हैं। रिया के साथ उनके भाई शौविक भी उनके साथ हैं। बिहार के बेगूसराय कोर्ट ने फिल्म निर्माता एकता कपूर को 8 फरवरी को कोर्ट में हाजिर होने के लिए समन जारी किया। फिल्म निर्माता पर भारतीय सेना के जवानों और उनकी पत्नी पर आपत्तिजनक सीरीज बनाने का आरोप है। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग ने television reality show Indian Idol के प्रतिभागी पवनदीप राजन की जमकर तारीफ की है। सहवाग ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से पवनदीप के लिए एक खास ट्वीट भी किया। आईपीएल 14 को लेकर घड़ी का कांटा अब घूमने लगा है। बीसीसीआई ने आईपीएल के शेड्यूल और वेन्यू को लेकर तैयारी में जुटी हुई है, जबकि लीग का चौदहवां सीजन अपनी योजना के अंतिम चरण में है। फिलहाल पाँच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।